Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे Question no. 18। A dealer bought two tables for rupees 3120 rupees. He sold one of them at a loss of 15% and other at a gain of 36%. Then he found that each table was sold for the same price. Find the cost price of each table. तो एक डीलर जो है 3120 रुपीस का दो टेबल्स खरीदता है और वह बेच देता है एक को 15% के Loss पर और दूसरे को बेच देता है 36% के गेन पर। तब उसे पता चलता है कि जब उसने 15% Loss पर एक को बेचा और एक को 36% गेन पर, तो दोनों का जो सेलिंग प्राइस था दोनों का सेम था। यहाँ पर तो कह रहा है कि find the cost price of each table. तो हम पहले क्या करेंगे कि ईच टेबल का कॉस्ट प्राइस मान लेंगे। तो सॉल्यूशन यहाँ सपोज कर लेते हैं, let cost price of let cost price of one table, एक टेबल का मान लेते हैं x rupees, then cost price of other table क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा 3120 माइनस एक्स रुपीज। एक का यदि टेबल का कॉस्ट प्राइस है एक्स रुपीज, देन अदर का जो कॉस्ट प्राइस होगा वो होगा 3120 माइनस एक्स, क्योंकि दोनों मिला करके जो है 3120 है, तो हमने मान लिया। अब देखिए कॉस्ट प्राइस यदि मालूम है पहले वाले टेबल का, तो इसको बेच रहा है कितने में, 15% के Loss में बेच रहा है। इसका मतलब कि हम एसपी निकाल सकते हैं। तो एसपी ऑफ वन टेबल, जो पहली वाली टेबल है उसका जो एसपी होगा वो होगा, फॉर्मूला क्या होता है, CP multiplied by 100 minus minus loss percent, क्योंकि जो भी Loss होता है घटा देते हैं अपन 100 करते हैं, तब जाकर निकलता है यहाँ हमारा एसपी। तो सीपी कितना है, पहले एक्स है यहाँ पर, एक्स रख देंगे यहाँ पर, और ये हो जाएगा 100 माइनस 15 अपान 100, 15% का Loss हो रहा है। यहाँ पर 100 माइनस 15 कितना हो जाएगा, 85 अपान 100, और ये एक्स रहेगा ही। यहाँ पर 5 से हम कैलकुलेट कर सकते हैं, लेकिन हम, अ, इसको इतना ही रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, इसको इतना रखते हैं। ये मिल जाएगा आपको 85 एक्स अपान 100 रुपीज़। ठीक है, अब हम निकालेंगे दूसरे वाले का, तो S P of other table, other table, ये भी फॉर्मूला वही लगेगा सीपी, लेकिन यहाँ पर प्लस हो जाएगा क्योंकि गेन परसेंट है, तो हो जाएगा hundred plus gain percent upon hundred equal to क्या मिल जाएगा, तो सीपी कितना है, सीपी आपका है इतना, तो three thousand one hundred twenty minus X into ये हो जाएगा hundred plus gain percent means thirty six percent, यहाँ लिखेंगे थर्टी सिक्स अपान हंड्रेड, यूज करेंगे तो मिलेगा हमें three thousand one hundred twenty minus X into यहाँ हो जाएगा one hundred thirty six upon hundred. तो ये हमारा निकल गया, ये हमारा निकल चुका है एसपी ऑफ अदर टेबल और SP of one table, मतलब फर्स्ट टेबल और सेकंड टेबल का जो है एसपी निकल गया। यहाँ पे बोल रहा है कि then he found that each table was sold for the same price, मतलब कि अब SP of one table is equal to SP of other table, दोनों का प्राइस जो है सेम है, वो पाया है ना, तो दोनों को इक्वल कर देंगे। तो according to question, according to the given condition क्या होगा, SP of one table is equal to SP of other table. तो यहाँ पर लिख भी सकते हैं एसपी ऑफ फर्स्ट यूज करिए आप, ये सही रहेगा, first table, SP of first table is equal to SP of the second table, SP of the second table, ठीक है, SP of the first table यहाँ पे यूज करिए। ओके, अब यहाँ पर जो है एसपी ऑफ फर्स्ट टेबल क्या है, एटी फाइव एक्स अपान हंड्रेड, यहाँ हो जाएगा एटी फाइव और x upon hundred is equal to यहाँ पे हो जाएगा three thousand one hundred twenty minus x into one hundred thirty six upon hundred. अब यहाँ ध्यान दीजिएगा दोनों तरफ जो है मल्टीप्लाई केवल हुआ है, मतलब कि हंड्रेड हंड्रेड क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा दोनों तरफ से, और एटी फाइव और वन थर्टी सिक्स में से यदि कुछ कट सकता है तो जरूर कटा लेंगे। तो सेवनटीन के टेबल में आता है क्या, एटी फाइव और वन थर्टी सिक्स, हाँ आता है, तो यहाँ पर सेवेंटी से कटा लीजिए, सत्रह पच्चीस सेवनटीन फाइव जा क्या होता है, एटी फाइव होता है, सेवनटीन फाइव जा एटी फाइव हो जाएगा यहाँ पे, और सेवनटीन से कटाइए सेवनटीन, सेवनटीन एट जाता है, वन थर्टी सिक्स होता है, ठीक है, तो इतना हो जाएगा। मतलब कि यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो ये मिल जाएगा फाइव एक्स। हमेशा जो है क्वेश्चन को सॉल्व करते समय हमेशा दोनों तरफ देखिए मल्टीप्लाई कुछ हुआ है, ऐसे मतलब सिंपली ऐसे लिखा हुआ है ना, तो आप ऊपर नीचे कटा सकते हैं, डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से और न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से। तो यहाँ मिल गया फाइव एक्स इक्वल टू, यहाँ मिल जाएगा एट से मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो एट से पहले मल्टीप्लाई करते हैं एक्स में, तो मिल जाएगा माइनस एट एक्स फिर एट से करेंगे यहाँ पर तो एट ज़ीरो जो ज़ीरो, एट टू जा सिक्सटीन का six, one carry over, and eight one जा एट और वन हो जाएगा नाइन, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, ये मिल जाएगा। अब एट एक्स को इधर लाइए तो हो जाएगा आपको five x plus eight x equal to मिल जाएगा two thousand sorry twenty four thousand nine hundred sixty. अब यहाँ पर हम यहाँ पर ऐड कर लेंगे तो मिलेगा थर्टीन एक्स, एक्स बराबर डायरेक्ट निकाल लेते हैं, थर्टीन से डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। तो मिल जाएगा twenty four thousand nine hundred sixty upon thirteen, thirteen one जा थर्टीन कराइए यहाँ पर, थर्टीन टू जा नहीं जा पाएगा, थर्टीन वन जा थर्टीन जाएगा, एक बार ले जाएँगे तो कितनी बार जाएगा, सेवन और फोर, सेवन फोर थर्टीन में इलेवन बचेगा, इलेवन और ये जो नाइन है यहाँ पे इलेवन बचेगा तो नाइन मिलकर के वन हंड्रेड नाइनटीन हो जाएगा, ठीक है। अब थर्टीन से ले जाएँगे तो थर्टीन नाइन जा वन हंड्रेड सेवनटीन होता है, फिर टू बचेगा, टू जो बचेगा तो टू से ट्वेंटी सिक्स बन जाएगा यहाँ पे, जब ट्वेंटी सिक्स बन जाएगा तो थर्टीन टू जा क्या होता है, थर्टीन टू जा होता है ट्वेंटी सिक्स और जीरो बच जाएगा यहाँ पे, मतलब फाइनली हमारा इतना आ जाएगा one thousand nine hundred, one thousand nine hundred twenty. तो यहाँ पे लिख लेंगे हम एक्स बराबर आ गया वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड ट्वेंटी, मतलब कि एक टेबल का हमारा निकल गया है cost price, cost price of one table equal to x rupees, मतलब कि वो one thousand nine hundred twenty rupees आ जाएगा। तो लिख देंगे यहाँ पर कि hence C P of one table आ चुका है one thousand nine hundred twenty rupees, so C P of other table, other table क्या हो जाएगा, थ्री थाउजेंड वन हंड्रेड ट्वेंटी में से माइनस कर देंगे एक्स को, मतलब इतना वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड ट्वेंटी को क्या मिलेगा, जीरो में से जीरो जाएगा जीरो रहेगा, ट्वेल्व में से टू जाएगा जीरो हो गया, अब यहाँ पे वन बचा तो इलेवन में से नाइन जाएगा टू होगा, और यहाँ पे बचा थ्री में से चला गया था तो टू बचा, टू में से वन, वन थाउजेंड इतना, मतलब ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ हो जाएगा यहाँ पे। तो एक आपका आंसर ये होगा और दूसरा आंसर ये होगा। ओके, तो होप कि समझ में आ गया होगा आपको। Thank you so much, like कर दीजिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा, और कोई भी डाउट होता है तो कमेंट में जरूर लिखिएगा। Okay, thank you again, bye.